हेलो, नमस्कार, जय हिंद। लोग भारत रत्न के बारे में देखने वाले हैं, भारत रत्न के बारे में समझने वाले हैं कि भारत रत्न क्या है, इससे लाभ क्या होता है, ये किसको किसको मिलता है तथा इसके पाने से क्या क्या किस प्रकार के बेनिफिट होते हैं, किसे मिल सकता है, इसको पाने के लिए क्या करना चाहिए तथा 2024 में भारत रत्न karpuri thakur को मिला तो karpuri thakur कौन है और उनको बिहार की राजनीति से क्या फर्क पड़ता है, <clears throat> इसके बारे में सब कुछ समझने वाले हैं हम लोग। तो Video में बने रहें और Video अच्छा लगेगा तो Video को लाइक भी कीजिएगा और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब करके रखें, जिससे इस प्रकार के इन्फॉर्मेटिव Video आपको देखने को मिले। चलते हैं टॉपिक पे। देखिए ये है भारत रत्न। ये आपको भारत रत्न दिख रहा, ये अलग अलग साइड के हैं, एक साइड का ये है भारत रत्न और एक साइड का ये है, तो ये दोनों भारत रत्न है। भारत रत्न हम लोग पहले देख समझते हैं कि भारत रत्न पाने से फायदे क्या होता है। देखिए भारत रत्न में एक आपको प्रमाण पत्र मिलता है और एक मेडल मिलता है। प्रमाण पत्र मैंने यहाँ नहीं दिखाया है, प्रमाण पत्र मिलता है और ये मेडल मैंने दिखाया है, ये मेडल है भारत रत्न का मेडल, ये आपको मिलता है दोनों। इसके साथ जिनको भारत रत्न प्राप्त होता है उनके लिए रेल यात्रा, हवाई यात्रा, वो भी फर्स्ट क्लास में, फर्स्ट क्लास में रेल यात्रा और हवाई यात्रा मुफ्त हो जाती है ज़िंदगी भर के लिए, क्योंकि वो वी वी आई पी की कैटेगरी के में आ जाते हैं। वी वी आई पी मतलब very very important person, V V I P category में आ जाते हैं। इन्हें warrant of president, warrant of president में जगह दी जाती है। वारंट ऑफ प्रेसिडेंट सरकार कार्य <clears throat> सरकारी कार्यक्रमों में वरीयता देने के लिए प्रयोग होता है warrant of president. Warrant of president का मतलब होता है सरकारी कोई कार्यक्रम हो, कोई सी प्रकार के भी सरकारी कोई कार्यक्रम हो, तो उसमें जो भी लिस्ट में आते हैं तो उन्हें प्रेफरेंस किस प्रकार से दिया जाएगा, उन्हें किसी किसी चीज़ की सुविधा उन समारोह में किसी भी प्रकार की सुविधा देना हो तो किस प्रेफरेंस में दिया जाएगा, सबसे पहले किसको <clears throat> टारगेट किया जाएगा। तो सबसे पहले होता है राष्ट्रपति, उसके बाद होता है उपराष्ट्रपति, उसके बाद पीएम प्राइम मिनिस्टर होता है प्रधानमंत्री, उसके बाद राज्यपाल, उसके बाद पूर्व राष्ट्रपति, उसके बाद उप प्रधानमंत्री, उसके बाद मुख्य न्यायाधीश, उसके बाद लोकसभा के अध्यक्ष, उसके बाद कैबिनेट मंत्री, चीफ मिनिस्टर यानी कि मुख्यमंत्री, पूर्व प्रधानमंत्री, संसद में विपक्ष का नेता तथा उसके बाद होता है भारत रत्न प्राप्त करना, किस जिसको भारत रत्न मिला है। तो इस क्रम में प्रेफरेंस दिया जाता है वारंट ऑफ प्रेसिडेंट में, यानी कि किसी भी सरकारी कार्यक्रम में, कोई भी सार्वजनिक कार्य सरकारी कार्यक्रम हो, उसमें किसी प्रकार की भी सुविधा हो, उन सुविधाओं में प्रेफरेंस के लिए ये आर्डर तैयार किया जाता है। इन आर्डर में प्रेफरेंस मिलता है। तो भारत रत्न जिन्हें मिल जाता है वो इस श्रेणी में आ जाते हैं, यानी कि वी वी आई पी श्रेणी में आ जाते हैं।
राज्य सरकार भी अपने राज्यों में वारंट ऑफ राज्यपाल, यानी कि ये भी दरअसल वारंट ऑफ प्रेसिडेंट इसे भी कहा जाता है, वारंट ऑफ प्रेसिडेंट के तहत आता है, लेकिन राज्यों के लिए वारंट ऑफ राज्यपाल कह सकते हैं। तो इसके तहत जो है कि यानी कि राज्य सरकारें भी, चाहे कोई भी राज्य सरकार हो, भारत में कोई भी राज्य सरकार हो, वो राज्य सरकारें भी अगर किसी प्रकार का समारोह, किसी प्रकार का आयोजन है, किसी प्रकार का सर, राज्य सरकार की तरफ से हो रहा है आयोजन, उसमें भी यही लिस्ट जो है कि प्रेफरेंस में दी जाती है, यानी कि भारत रत्न प्राप्त करने वाले व्यक्ति को उसमें भी प्रेफरेंस देना पड़ेगा। इसमें अनुच्छेद 18 लागू होता है। इसमें भारतीय संविधान का अनुच्छेद 18 लागू होता है। भारतीय संविधान का अनुच्छेद 18 क्या है? देखिए, भारतीय संविधान का अनुच्छेद 18 है उपाधियों का अंत। अनुच्छेद 18 है उपाधियों का अंत, उपाधियों का अंत। उपाधियों का अंत का मतलब कि कोई भी सरकार जो है कि किसी को किसी को भी किसी प्रकार की उपाधि नहीं दी जाएगी। इसमें किसी प्रकार की उपाधि से मना किया जाता है। सरकार किसी भी प्रकार की उपाधि देने से मना करती है, कि किसी संविधान मना करता है कि किसी भी प्रकार की उपाधि नहीं दी जाएगी। लेकिन दो अपवाद हैं इसके, एक शैक्षणिक उपाधि और एक सामरिक उपाधि। दो अपवादों को छोड़ दिया जाए। शैक्षणिक उपाधि का मतलब जिस प्रकार से अगर कोई पीएचडी कर लेता है तो उसे डॉक्टरेट की उपाधि मिल जाती है और अपने नाम के साथ डॉक्टर लिखना शुरू कर देता है। <clears throat> इस, इसलिए वो शैक्षणिक उपाधि में आ जाएगा, शिक्षा से संबंधित उपाधि जो है। एक सामरिक उपाधि, तो सामरिक उपाधि में जैसे परमवीर की उपाधि किसी को मिलती है तो अपने नाम के आगे परमवीर लगा सकता है, तो इसलिए वो सामरिक उपाधि है। तो दो अपवाद हैं इसके, शैक्षणिक उपाधि और सामरिक उपाधि। तो शैक्षणिक और सामरिक इन दोनों को छोड़कर बाकी किसी भी प्रकार के उपाधि नहीं दी जाएगी और उपाधियों का अंत है, यह अनुच्छेद 18 कहता है भारतीय संविधान का। तो इसलिए उपाधियों का अंत यहाँ भी लागू होता है। यहाँ भी लागू होने का मतलब, यहाँ भी लागू होने का मतलब यह है, अगर किसी व्यक्ति को भारत रत्न मिलता है तो वो अपने नाम के आगे भारत रत्न नहीं लगा सकता। जैसे karpuri thakur को भारत रत्न मिला है तो भारत रत्न karpuri thakur नहीं लिखा जा सकता है। किसी को भी भारत रत्न अगर मिलता है अथवा पद्म पुरस्कार, पद्म पुरस्कार भी तीन होते हैं, अभी बताएंगे, तो पद्म पुरस्कार में, में के बारे में भी चर्चा करेंगे। तो किसी को भारत रत्न मिल जाए अथवा किसी को पद्म पुरस्कार मिल जाए तो अपने नाम के आगे भारत रत्न अथवा पद्म पुरस्कार विजेता नहीं लगा सकता है। देखिए हाँ, वो अलग चीज़ है, उसके आगे <clears throat> उसके डिस्क्रिप्शन में उसको डिस्क्राइब करने के लिए लिख सकता है कि हम bharat ratna विजेता हैं या इस प्रकार से हम पद्म विजेता हैं, तो इस प्रकार से लिख सकता है। लेकिन अपने नाम के आगे टाइटल के रूप में यानी कि उपाधि के रूप में नहीं लगा सकता है। किसी को अगर जैसे sachin tendulkar को भारत रत्न मिला है तो भारत रत्न sachin tendulkar नहीं लिख सकते, यानी कि अपने नाम के आगे उपाधि के रूप में नहीं लगाया जा सकता है, नहीं लगा सकते। ये अनुच्छेद 18 कहता है उपाधियों का अंत।
नेक्स्ट देखें, इन्हें जीवन भर के लिए इनकम टैक्स नहीं देना होता है, यानी कि इनकम टैक्स फ्री हो जाते हैं इनके लिए, इनकम टैक्स नहीं भरना पड़ता है जिन्हें भारत रत्न मिल जाता है। जीवन भर भारत में एयर इंडिया की प्रथम श्रेणी की मुफ्त यात्रा की सुविधा मिलती है। हवाई यात्रा और रेलवे यात्रा में भी प्रथम श्रेणी का मुफ्त की सुविधा मिलती है। अभी मैंने बताया कि हवाई यात्रा में भी और रेलवे यात्रा में भी वो भी फर्स्ट क्लास की श्रेणी का सुविधा मिलती है फ्री में। संसद की बैठकों और सत्रों में, अगर संसद की बैठक हो अथवा सत्र हो तो उसमें भाग लेने की अनुमति नहीं होती। हालांकि वोटिंग वोटिंग नहीं कर सकते हैं, लेकिन अगर भाग लेना चाहें तो उन्हें भाग लेने की अनुमति इन्हें मिल जाती है। कैबिनेट रैंक में, कैबिनेट रैंक में बराबर, यानी कि कैबिनेट मिनिस्टर, मिनिस्टर मंत्री चार प्रकार के होते हैं, आपको पता होगा, नहीं पता होगा तो इंडियन पॉलिटी में बताएंगे। मंत्री चार प्रकार के होते हैं, एक कैबिनेट मंत्री होता है, एक राज्य मंत्री होता है, एक राज्य मंत्री स्वतंत्र प्रभार होता है और एक उपमंत्री होता है। चार प्रकार के मंत्री होते हैं। तो सबसे बड़ा मंत्री होता है कैबिनेट मंत्री। तो इन्हें जो जिन्हें भारत रत्न मिल जाता है तो उन्हें कैबिनेट स्तर का रैंक प्राप्त हो जाता है, इसीलिए वीवीआईपी श्रेणी में इसलिए ये लोग आ जाते हैं जिन्हें भारत रत्न मिल जाता है। जरूरत पड़ने पर जेड ग्रेड, जेड की सुरक्षा यानी कि जेड प्लस की सुरक्षा इन्हें जरूरत मुहैया कराई जाती है। अगर जरूरत इन्हें पड़े तो जेड प्लस की सुरक्षा उपलब्ध कराई जाती है। वीवीआईपी के बराबर का दर्जा दिया जाता है, अभी मैंने बताया। देश के अंदर किसी भी राज्य में यात्रा के दौरान राज्य सरकार द्वारा उन्हें स्टेट गेस्ट की सुविधा दी जाती है। बहुत सारे स्टेट वीवीआईपी श्रेणी के लोगों के लिए, हालांकि वीवीआईपी के छोड़कर वीआईपी श्रेणी के लोगों, लोगों के लिए भी स्टेट गेस्ट की सुविधा होती है, लेकिन उनसे ज़्यादा सुविधा होती है वीवीआईपी श्रेणी के लोगों के लिए, हर स्टेट में होती है जो फ्री में होती है। तो स्टेट गेट की सुविधा बहुत सारे बहुत सारे उसमें सुविधाएं होती है, बहुत सारे सुरक्षा व्यवस्था होती है, सब कुछ एक, एक नंबर का होता है वीवीआईपी श्रेणी के लिए। तो उन्हें ये फ्री में मिल जाती है, क्योंकि वीवीआईपी भारत रत्न मिलने के बाद वीवीआईपी में आ जाते हैं, इसलिए ये सारी सुविधाएं चाहे किसी भी राज्य की हो, भारत में जितने भी राज्य हैं किसी भी राज्य की हो, वो सब सुविधाएं इन्हें मिल जाती है। विदेश यात्रा के दौरान भारतीय दूतावास द्वारा इन्हें हर संभव सुविधा प्रदान की जाती है, यानी कि भारतीय दूतावास द्वारा इन्हें वीवीआईपी श्रेणी के लिए, वीवीआईपी श्रेणी के तौर पर जो भी सुविधा मुहैया करानी है सब कुछ सुविधाएं इन्हें प्राप्त हो जाती हैं। भारत रत्न, भारत रत्न ये सर्वोच्च नागरिक सम्मान है। सर्वोच्च नागरिक सम्मान का मतलब कि सर्वोच्च का मतलब सबसे बड़ा और नागरिक सम्मान का मतलब कि किसी भी नागरिक को जो दिया जा सकता है। जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर हम <clears throat> डॉक्टरेट की उपाधि की बात करें, डॉक्टरेट तो ये, हालांकि ये सम्मान नहीं है डॉक्टरेट, डॉक्टरेट तो उपाधि है, लेकिन डॉक्टरेट की बात करें तो डॉक्टर किसी को नहीं दिया जा सकता है ना, उसके लिए तो एक निश्चित योग्यता सुनिश्चित की गई है ना, लेकिन इसके लिए भारत रत्न के लिए एक निश्चित योग्यता सुनिश्चित नहीं की गई है। हाँ, उसके लिए कला, साहित्य, विज्ञान या समाज सेवा में जो है कि राष्ट्र की सेवा जो है कि समाज की सेवा एक बड़े स्तर तक होना जरूरी है, तभी दिया जाएगा। इस आधार सुनिश्चित की गई है, यानी कि आधार निश्चित है इसके लिए किस आधार पर दिया जाएगा।
तो सर्वोच्च नागरिक सम्मान का मतलब कि किसी भी नागरिक को दिया जा सकता है जिसने, किसने, जिसने कला में या साहित्य में या विज्ञान में या खेल में या समाज सेवा में विशिष्ट स्तर की जो है कि राष्ट्र स्तर की सेवा की हो और उससे समाज को एक बहुत बड़ा योगदान मिला हो, समाज में बहुत बड़ा योगदान उसने किया हो, तो उसे चाहे वो कोई भी हो, भारत का नागरिक हो अथवा सामान्य रूप से भारत के नागरिक को ही दिया जाता है, विदेशियों को भी दिया गया है बताएंगे, तो उन्हें ये भारत रत्न पुरस्कार दिया जा सकता है। इसलिए सर्वोच्च नागरिक सम्मान है। स्थापना 2 जनवरी उन्नीस सौ चौवन को हुआ था। इसकी स्थापना राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के द्वारा, राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के द्वारा इनकी इसकी स्थापना 2 जनवरी उन्नीस सौ चौवन को की गई थी। अनुच्छेद 18 लागू होता है, मैंने अभी बताया अनुच्छेद 18 वही है, उपाधियों का अंत, यानी कि अपने नाम के आगे इसे भारत रत्न के रूप में नहीं लगाया जा सकता, यानी कि उपाधि के रूप में नहीं लगाया जा सकता है। उन्नीस सौ पचपन से मरणोपरांत भी दिया जाने लगा। उन्नीस मैंने बताया अभी कि 2 जनवरी उन्नीस सौ चौवन से शुरू किया गया था, उसके बाद अगले साल यानी कि 1955 से यह मरणोपरांत भी दिया जाने लगा, यानी कि मरने के बाद भी किसी को दिया जा सकता है। एक वर्ष में अधिकतम 3 व्यक्तियों को दिया जा सकता है। एक वर्ष में न्यूनतम की कोई सीमा नहीं है, न्यूनतम एक को भी दिया जा सकता है, दो को भी दिया जा सकता है या नहीं भी दिया जा सकता है, तो कोई ज़रूरी नहीं कि हर साल दिया जाए, हो सकता है नहीं भी दिया जाए, लेकिन अधिकतम अगर देना है तो एक वर्ष में अधिक से अधिक 3 लोगों को दिया जा सकता है। अलंकरणकर्ता यानी कि अलंकरण कौन करता है, यानी कि भारत रत्न देता कौन है, तो भारत रत्न भारत सरकार देती है और भारत सरकार का मतलब होता है राष्ट्रपति, भारत का राष्ट्रपति, क्योंकि भारत का शासन जो है राष्ट्रपति के नाम से चलाया जाता है, तो भारत सरकार का मुखिया जो है राष्ट्रपति ही होता है, तो इसलिए भारत सरकार का मतलब भारत का राष्ट्रपति। तो राष्ट्रपति के द्वारा अलंकरण, अलंकरण किया जाता है और राष्ट्रपति के द्वारा ही पुरस्कार दिया जाता है। इसमें एक पीपल के पत्ते पर सूर्य की प्लेटिनम छवि, सूर्य की प्लेटिनम छवि के संग देवनागरी लिपि में खुदा हुआ भारत रत्न, यहाँ आप देख सकते हैं ये पीपल के पत्ते पर ये सूर्य की आकृति के तहत चमकती हुई और भारत रत्न देवनागरी लिपि में खुदा हुआ है, तो आप यहाँ देख सकते हैं। फर्स्ट अलंकरण यानी कि उन्नीस सौ चौवन में जो फर्स्ट अलंकरण हुआ शुरू हुआ था, तो पहला जो भारत रत्न किसे दिया गया, तो पहला भारत रत्न एस राधाकृष्णन, सी राजगोपालाचारी और C V Raman. S Radhakrishnan, C Rajagopalachari और सी वी रमन को दिया गया। आप इन्हें खूब अच्छी तरह से जानते हैं, ये प्रथम उपराष्ट्रपति हैं, इनके बारे में अलग से चर्चा करेंगे हम लोग। 2019 में नानाजी देशमुख, भूपेन हजारिका और प्रणब मुखर्जी को ये दिया गया था। प्रणब मुखर्जी को प्रत्येक वर्ष देना अनिवार्य नहीं है। अभी मैंने बताया कि किसी वर्ष में एक लोगों को दिया जा सकता है, दो लोगों को दिया जा सकता है, अधिकतम तीन लोगों को दिया जा सकता है, तीन से अधिक लोगों को नहीं दिया जा सकता है, और कभी-कभी जीरो लोगों को भी दिया जा सकता है, अर्थात नहीं भी दिया जा सकता है कभी-कभी, जरूरी नहीं है कि हर साल दिया जाए। नागरिक अलंकरण सम्मान है, यानी हमने बताया कि सब सर्वोच्च नागरिक सम्मान है और नागरिक अलंकरण सम्मान। भारत रत्न सबसे बड़ा नागरिक अलंकरण सम्मान है, सम्मान सम्मान है। इससे नीचे होता है पद्म विभूषण, पद्म भूषण और पद्मश्री। पद्म विभूषण, पद्म भूषण और पद्मश्री, और तीनों को, इन तीनों को मिलाकर पद्म पुरस्कार कहा जाता है। इन तीनों को मिलाकर पद्म पुरस्कार कहा जाता है। तो दो पुरस्कार हैं, एक भारत रत्न पुरस्कार, एक पद्म पुरस्कार। पद्म पुरस्कार की तीन श्रेणियां हैं, पद्म विभूषण, पद्म भूषण और पद्मश्री। पद्म विभूषण को ये भी उन्नीस सौ चौवन में शुरू हुआ था, लेकिन ये जब शुरू हुआ था, पद्म पुरस्कार जब शुरू हुआ था तो इन्हें पद्म पुरस्कार प्रथम श्रेणी इसको कहा जाता था। पद्म पुरस्कार प्रथम श्रेणी पद्म विभूषण को, पद्म भूषण को कहा जाता था पद्म पुरस्कार द्वितीय श्रेणी, और पद्मश्री को कहा जाता था पद्म पुरस्कार तृतीय श्रेणी। फिर उन्नीस सौ पचपन में इसका नाम बदल दिया गया और प्रथम श्रेणी, द्वितीय श्रेणी, तृतीय श्रेणी से हटाकर इसका नाम कर दिया गया पद्म विभूषण, पद्म भूषण और पद्मश्री। ये देख सकते हैं सी राजगोपालाचारी जी हैं, सी राजगोपालाचारी, एस राधाकृष्णन जी हैं और सी वी रमन जी हैं। पहला अलंकरण सम्मान जो है, पहला भारत रत्न सम्मान इन्हीं तीनों लोगों को मिला है। भारत रत्न प्राप्त करने वाले एकमात्र खिलाड़ी हैं sachin tendulkar, जिन्हें 2014 में भारत रत्न दिया गया था और ये भारत रत्न प्राप्त करने वाले अब तक के सबसे कम उम्र के व्यक्ति हैं। भारत रत्न प्राप्त करने वाले सबसे कम उम्र के व्यक्ति हैं sachin tendulkar, जिन्हें 2014 में मिला गया था। किस क्षेत्र में मिला था? खेल के क्षेत्र में मिला था। भारत रत्न प्राप्त करने वाले प्रथम गायिका हैं, भारत रत्न प्राप्त करने वाली प्रथम गायिका M S Subbulakshmi, M S Subbulakshmi उन्नीस सौ अंठानवे में। लता मंगेशकर को भी भारत रत्न प्राप्त हो चुका है, लता मंगेशकर को भी भारत रत्न दिया जा चुका है, लेकिन और अधिकांश एग्जाम में आते हैं तो लता मंगेशकर को लगाते हैं बच्चे, लेकिन ध्यान देंगे अगर भारत रत्न प्राप्त करने वाली पहल, पहली गायिका है तो लता मंगेशकर नहीं है, वो है एम एस सुब्बुलक्ष्मी। हालांकि उन्हें भी भारत रत्न मिला है, लेकिन पहले एम एस सुब्बुलक्ष्मी को मिला है, उन्नीस सौ अंठानवे में इन्हें मिला था। भारत रत्न प्राप्त करने वाले गैर भारतीय हैं खान अब्दुल गफ्फार खां, जिन्हें सीमांत गांधी कहा जाता है। यह हैं खान अब्दुल गफ्फार खां, सीमांत गांधी। और नेल्सन मंडेला जो साउथ अफ्रीका के हैं, ये है नेल्सन मंडेला, दक्षिण अफ्रीका के हैं। ये sachin tendulkar हैं, इन्हें खूब अच्छी तरह से आप जानते हैं। और यह हैं एम एस सुब्बुलक्ष्मी, गायिका हैं। उन्नीस सौ बानवे में नेताजी सुभाष चंद्र बोस, नेताजी सुभाष चंद्र बोस को मरणोपरांत पुरस्कार देने की घोषणा की गई थी। उन्नीस सौ बानवे में सरकार ने घोषणा किया था कि नेताजी सुभाष चंद्र बोस को मरणोपरांत भारत रत्न दिया जाएगा, और इस शब्द से, इस मरणोपरांत शब्द से काफी विवाद उठ गया। भारत जो है कि नेताजी सुभाष चंद्र बोस को मरणोपरांत कैसे घोषित किया जा सकता है, जब उनका पता ही नहीं है तो मरणोपरांत कैसे घोषित कर सकते हैं। इसलिए इस पुरस्कार को वापस ले लिया गया। मरणोपरांत की वजह से जब इसमें विवाद होगा।
लोगों ने कहा कि ठीक है, भारत रत्न देना है तो मरणोपरांत शब्द नहीं लगा सकते, क्योंकि आपको कैसे पता कि मर गए हैं, उन्हें तो उनका तो पता ही नहीं है कुछ, तो इसलिए मरणोपरांत शब्द जो है गलत है। इस पर काफ़ी विवाद हुआ। जब विवाद हुआ तो सरकार ने पद में भारत सरकार भारत सरकार ने भारत रत्न वापस ले लिया और भारत रत्न वापस ले लिया। ऐसा एकमात्र उदाहरण है जब भारत रत्न वापस लिया गया भारत सरकार में, यानी कि भारत में भारत रत्न वापस लेने का एकमात्र ऐसा उदाहरण है, यही उदाहरण है। और भी है एक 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 और भी है, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद का, लेकिन वो अलग प्रकार का है। मौलाना अबुल कलाम आज़ाद कौन है? प्रथम शिक्षा मंत्री हैं, प्रथम शिक्षा मंत्री मौलाना अबुल कलाम आज़ाद। इन्हें भी भारत रत्न देने से मना, <clears throat> इन्होंने भारत रत्न लेने से मना कर दिए। इन्हें भी भारत रत्न मिल रहा था कि लेकिन इन्होंने भारत रत्न लेने से ही मना कर दिए मौलाना अबुल कलाम आज़ाद। क्यों मना किया? क्योंकि ये चयन समिति में थे, जो भारत रत्न देने वाली समिति होती है उस समय ये चयन समिति के मेंबर थे, सदस्य थे, और उन्होंने कहा कि चयन सदी जो ऐसी समिति जो खुद ही चयन करती है कि किसे भारत रत्न दिया जाएगा, उस समिति के सदस्य को भारत रत्न देना उचित नहीं है, तो इसलिए इन्हें उन्होंने चयन लेने से मना कर दिया भारत रत्न, और भारत रत्न इन्हें नहीं मिला। उसके बाद उन्नीस सौ बानवे में इन्हें मरणोपरांत इनके मर इनके स्वर्गवास हो जाने के बाद इनका मरणोपरांत इन्हें भारत रत्न दिया गया था उन्नीस सौ बानवे में। तो उसके बाद 2024 में karpuri thakur को, जो बिहार के दो बार सीएम रह चुके हैं, बिहार के समाज को बदलने में, बिहार की राजनीति को बदलने में इनकी काफ़ी महत्वपूर्ण भूमिका है रही है अपने समय में, और अपने समय के आज भी भारत रत्न पाने के बाद बिहार के सरकार को उलट पुलट कर दिए हैं। किस प्रकार से किए हैं ये चीज़ अगले वीडियो में हम लोग देखेंगे। तो फिलहाल के समझ लें, फिलहाल के लिए 2024 में karpuri thakur को भारत रत्न दिया गया है। और karpuri thakur के बारे में अभी देखेंगे जरा, उससे पहले बता दें आपको पद्म पुरस्कार के बारे में, जिसे मैंने अभी बताया तीन होते हैं पद्म पुरस्कार। पद्म विभूषण होता है, पद्म भूषण होता है, पद्मश्री होता है। इसे पद्म, ये उन्नीस सौ चौवन में शुरू हुए थे सब, और जब उन्नीस सौ चौवन में शुरू हुए थे तो इन्हें पद्म पुरस्कार प्रथम श्रेणी, पद्म पुरस्कार द्वितीय श्रेणी और पद्म पुरस्कार तृतीय श्रेणी, इन नामों से जाना जाता था। उन्नीस सौ पचपन में इसके नाम में परिवर्तन हुआ और प्रथम श्रेणी, द्वितीय श्रेणी, तृतीय श्रेणी हटाकर पद्म विभूषण, पद्म भूषण और पद्मश्री किया गया। साहित्य, कला, विज्ञान, समाज सेवा, इन क्षेत्रों में भारत रत्न दिया जाता है, लेकिन इसके लिए और विस्तारित क्षेत्र है। पद्म पुरस्कारों के लिए क्षेत्र थोड़ा विस्तारित है। साहित्य, कला, विज्ञान, समाज सेवा, व्यापार, उद्योग, इंजीनियरिंग, सिविल सेवा इत्यादि क्षेत्रों में विशिष्ट कार्य के लिए ये पद्म पुरस्कार दिए जाते हैं। तो इनका क्षेत्र भी थोड़ा विस्तृत है। नामांकन जो है एक मई से पंद्रह अक्टूबर के बीच होता है। एक मई से पंद्रह अक्टूबर के बीच ऑनलाइन नामांकन होता है। उस समय जिन्हें भी लगता है कि हमने इन क्षेत्रों में, इन क्षेत्रों में से किसी भी क्षेत्र में हमने बहुत अच्छा काम किया है, समाज में बहुत अच्छा योगदान दिया है, वो नामांकन करा सकते हैं, ऑनलाइन नामांकन।
एक मई से पंद्रह अक्टूबर के बीच करा सकते हैं। उसके बाद चयन समिति के पास उनका नाम चला जाता है, चयन समिति उस पर रिसर्च करती है और उनका शॉर्ट लिस्टेड करती है, उसके बाद सरकार के पास भेजती है, सरकार के पास भेजती है, उसके बाद राष्ट्रपति का सिग्नेचर होता है, उसके बाद पता चल जाता है कि किनको किनको कौन सा पुरस्कार देना है। पद्म पुरस्कार समिति सरकार, मैंने बताया पद्म पुरस्कार समिति सरकार को भेजती है, सरकार राष्ट्रपति को भेजती है। एक वर्ष में अधिकतम 120 लोगों को दिया जा सकता है, यानी कि पद्म पुरस्कार, यह पद्म पुरस्कार तीनों जो हैं, तीनों मिलाकर पद्म पुरस्कार एक वर्ष में अधिकतम 120 लोगों को दिया जा सकता है। भारत रत्न अधिक, अधिकतम केवल तीन लोगों को दिया जा सकता है, क्योंकि भारत रत्न सबसे बड़ा पुरस्कार है, सर्वोच्च पुरस्कार है। पद्म पुरस्कार अधिकतम 120 लोगों को दिया जा सकता है, लेकिन 120 की संख्या जो है मरणोपरांत और विदेशियों को छोड़कर है, यानी कि मरणोपरांत अगर किसी को दिया जाता है अथवा किसी विदेशी को दिया जाता है तो इसको इसमें 120 में काउंट नहीं किया जाएगा। ये हैं पद्म पुरस्कार। ये देख रहे हैं पद्म विभूषण, पद्म भूषण, पद्म श्री। तो पद्म विभूषण, पद्म भूषण और पद्मश्री, ये तीनों पुरस्कार हैं जिन्हें तीनों को मिलाकर पद्म पुरस्कार बोलते हैं। karpuri thakur के बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं। karpuri thakur, इनका जन्म उन्नीस सौ चौवन, उन्नीस सौ चौबीस में पितौझिया गांव में हुआ था, समस्तीपुर जिले में, समस्तीपुर बिहार में, और इसे अब कहा जाता है कर्पूरी ग्राम। इनके पिता का नाम गोकुल ठाकुर था, जो किसान थे और नाई थे। नाई का मतलब वो बार्बर, जो बाल बनाने का कार्य करते हैं, सैलून में जो बाल वाल बनवाने आप लोग जाते हैं तो बाल बनाने का जो कार्य करते हैं उन्हें नाई कहा जाता है। तो इनके पिता किसान कर, किसानी का काम करते थे, यानी किसान थे और नाई थे। इनकी माता श्रीमती रामदुलारी देवी थी, जो गृहिणी थी। 1940 में मैट्रिक पास इन्होंने पटना विश्वविद्यालय से किया था। पटना विश्वविद्यालय से इन्होंने मैट्रिक पास किया, जो हाई लेवल की शिक्षा हुआ करती थी उस समय। 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन में ये सक्रिय रहे। 1942 में जब आया तो उस समय अंग्रेजों भारत छोड़ो, भारत छोड़ो आंदोलन चलने लगा था। तो भारत छोड़ो आंदोलन चलने लगा था, तो इस आंदोलन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई, काफी सक्रिय रहे karpuri thakur जी। इसमें महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी और इसी में महत्वपूर्ण भूमिका निभाने के कारण इन्हें अरेस्ट कर लिया गया था, जेल में भेज दिया था और इन्हें भागलपुर के जेल में रखा गया था। वहां से जो है कि 1945 में इन्हें रिहा किया गया था और 1945 में रिहा हो गए। ये है आपके सामने karpuri thakur जी। उसके बाद 1948 में आचार्य नरेंद्र देव व जयप्रकाश नारायण के समाजवादी दल में प्रादेशिक मंत्री बन गए। 1948 में आचार्य नरेंद्र देव और जयप्रकाश नारायण के समाजवादी दल थे, उसमें ये प्रादेशिक मंत्री बने। उसके बाद इस प्रकार से राजनीतिक करियर में आगे बढ़ते बढ़ते तो उन्नीस सौ सड़सठ का चुनाव आया और जब उन्नीस सौ सड़सठ के आम चुनाव में हुआ तो उन्नीस सौ सड़सठ के आम चुनाव में karpuri thakur के नेतृत्व में संयुक्त समाजवादी दल।
जिसे संयुक्त सोशलिस्ट पार्टी भी कहते हैं। तो संयुक्त समाजवादी दल अथवा संयुक्त सोशलिस्ट पार्टी इसने बड़ी ताकत में बड़ी ताकत में के रूप में उभरी, यानी कि जो है कि सबसे बड़ी पार्टी के रूप में उभरी, आम चुनाव में सबसे ज़्यादा सीटें लेकर आई ये पार्टी। और नेतृत्व किसका था? karpuri thakur का। इसलिए उन्नीस सौ सड़सठ में नेतृत्वकर्ता जो है karpuri thakur, karpuri thakur बिहार के सीएम बन गए, मुख्यमंत्री बन गए। उन्नीस सौ सड़सठ में जब ये सीएम बने थे तो उस समय मैट्रिक पास करने के लिए अंग्रेजी की अनिवार्यता समाप्त कर दी थी। उस समय जब ये सीएम बने तो उस समय मैट्रिक पास करने के लिए अंग्रेजी अनिवार्य हुआ करता था। और उस समय संयोग ये था कि अंग्रेजी की पढ़ाई भी छः के बाद शुरू हुआ करती, पाँच के बाद शुरू हुआ करती थी। छः से क्लास सिक्स से अंग्रेजी शुरू हुआ करती थी ए बी सी डी, और टेंथ में अंग्रेजी अनिवार्य था। उसके बाद इस पर सर्वे करा इन्होंने, रिसर्च कराया उन्नीस सौ सड़सठ में बिहार जो है कि karpuri thakur जी ने इस चीज़ पर रिसर्च कराया कि अधिकांश बच्चे फेल क्यों हो जाते हैं। तो रिसर्च में पता चला, समिति के द्वारा रिसर्च जब करी तो उसमें पता चला कि अधिकांश बच्चे फेल हो जाते हैं इंग्लिश के चक्कर में, यानी कि जितने भी फेल बच्चे होते हैं उसमें से अधिकांश बच्चे अंग्रेजी में फेल होते हैं। तो इसलिए उन्होंने क्या किया कि अंग्रेजी की शिक्षा को अंग्रेजी की अनिवार्यता को खत्म कर दिया, समाप्त कर दिया, समाप्त कर दिया, अंग्रेजी की अनिवार्यता को समाप्त कर दिया। और अगर अंग्रेजी में कोई बच्चा फेल होगा तो उसे फेल नहीं गिना जाएगा, तो इसे उसे फेल बिल्कुल नहीं माना जाएगा, बाकी में माना जाएगा। तो इसलिए अंग्रेजी की अनिवार्यता जब समाप्त हो गई तो पास होने वाले कैंडिडेट्स की संख्या बढ़ने लगी। इस प्रकार से जो है कि शिक्षा में सुधार आया, क्योंकि अंग्रेजी शुरू ही होती थी छः से तो समस्या होती थी, दस दस तक लोग अभी समझ नहीं पाते थे, क्योंकि अंग्रेजी अपनी मातृभाषा तो है नहीं, तो इसलिए समझ नहीं पाते थे और उसी में फेल हो जाते थे। सभी विभागों में हिंदी में कामकाज अनिवार्य कर दिया कि सभी अब हिंदी में ही काज कर, कामकाज करेंगे। उसके बाद उन्नीस सौ बावन में पहली विधानसभा चुनाव जीते थे ये, उन्नीस सौ बावन में, उसके बाद नहीं पहले ही उन्नीस सौ पहली विधानसभा चुनाव जब ये लड़े थे तो उन्नीस सौ बावन में लड़े, उन्नीस सौ बावन में जब पहली विधानसभा चुनाव हुआ था उस समय विधानसभा चुनाव जीत गए थे। और उन्नीस सौ बावन में विधानसभा चुनाव जीतने के बाद जितने भी विधानसभा चुनाव हुए सब के सब ये जीते, एक भी चुनाव हारे नहीं ये। इतने कद्दावर नेता थे, इतने अच्छे नेता थे karpuri thakur जी। उन्नीस सौ तिहत्तर सतहत्तर तक लोकनायक जयप्रकाश नारायण के छात्र आंदोलन से जुड़ गए। लोकनायक लोकनायक जयप्रकाश नारायण, जेपी नारायण जी के छात्र आंदोलन जो हुए, उन्होंने इनके आंदोलन, इनके नेतृत्व में जो छात्र आंदोलन हुआ उस छात्र आंदोलन से इन्होंने जुड़ा, अपने आप को जोड़ा और उससे जुड़े रहे। उसके बाद उन्नीस सौ सतहत्तर में समस्तीपुर से सांसद बने।
समस्तीपुर बिहार में पड़ता है, आपको पता होगा, वहाँ से सांसद बने। उन्नीस सौ तिहत्तर में उसके बाद सांसद बनने के बाद उन्नीस सौ तिहत्तर में ही सांसद को छोड़कर पुनः सीएम बन गए, बिहार के पुनः सीएम बने। तो दूसरी बार बिहार के प्रधान मुख्यमंत्री बने, दूसरी बार बिहार के मुख्यमंत्री बने। 1980 में लोकदल से विपक्ष के नेता बने। 1977 के बाद उसके बाद मुख्यमंत्री रहे। उसके बाद जब सरकार गिरी 1980 में जब चुनाव हुआ तो 1980 में जो है कि इनकी जो जिस दल से थे वो बहुमत में नहीं आ सकी, तो ये विपक्ष में चले गए और विपक्ष के नेता इनको बनाया गया, तो विपक्ष के नेता हुए। राजनीतिक गुरु इनके हैं थे जयप्रकाश नारायण, वहीं लोकनायक जयप्रकाश नारायण ही जिनके छात्र आंदोलन से इन्होंने जुड़ाव किया। उसके बाद राम मनोहर लोहिया, तो लोक लोकनारायण जयप्रकाश नारायण, लोकनायक जयप्रकाश नारायण और राम मनोहर लोहिया, ये दोनों इनके राजनीतिक गुरु हैं karpuri thakur के। इनके ये किसके गुरु हैं, इनको कौन कौन गुरु मानते हैं karpuri thakur को? तो लालू प्रसाद यादव, लालू प्रसाद यादव, नीतीश कुमार यादव, नीतीश कुमार, रामविलास पासवान, सुशील कुमार मोदी। अगर आप बिहार की राजनीति को जानते हैं तो इन नामों से खूब अच्छी तरह से आप परिचित होंगे। तो ये सब जो है कि ये सभी लोग karpuri thakur को अपना राजनीतिक गुरु मानते हैं। एक बार उप मुख्यमंत्री रह चुके थे karpuri thakur, एक बार इन्होंने उप मुख्यमंत्री रहा, दो बार मुख्यमंत्री बने और विधायक तो अनेकों बार भी बने। जब से उन्नीस सौ बावन से विधायक की जीते थे तो उसके बाद विधायक की जीतते ही रहे, हारे नहीं। तो विधायक तो कितनी बार बने ये। तो ये था karpuri thakur के बारे में। अब नेक्स्ट Video हम लोग देख, देखेंगे कि karpuri thakur बिहार की राजनीति में भूचाल कैसे ला दिए, इससे इनसे क्या फर्क पड़ा भारत रत्न देने से karpuri thakur को, बिहार की राजनीति किस प्रकार से उलटफेर हो गई, इसके बारे में हम लोग नेक्स्ट Video में देखेंगे। अभी ये Video अच्छा लगा है तो शेयर कर दीजिए Video को, और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।